कौन है नलिनी श्रीहरन? कौन है नलिनी श्रीहरन जो 32 सालों तक जेल में रही? क्या कारण था इनका 32 सालों में जेल में रहने का? आइए आज हम समझते हैं। साल 1991 भारत में आम चुनावों की घोषणा कर दी जाती है और इसी घोषणा के साथ भारत के सभी राजनीतिक दल रैलियां करना स्टार्ट करते हैं। यह वह दौर था जब भारत में बड़े-बड़े नेता लोगों के बीच में जाते थे, उनकी सहानुभूति अपने पक्ष में करने की, और इन्हीं कोशिशों के बीच भारत के पूर्व प्रधानमंत्री Rajiv Gandhi Rajiv Gandhi भारत के विभिन्न इलाकों में जाते हैं और रैलियां करते हैं। इन रैलियों में वह लोगों से मिलते हैं, उनके बीच में जाते हैं और यहीं वह निर्णय लेते हैं कि भारत के दक्षिण राज्य तमिलनाडु जाएंगे। वह तमिलनाडु के श्री पेरम्बूर में जाते हैं। तकरीबन रात को साढ़े आठ बजे वह वहाँ पहुँचते हैं। दिन था 21 मई का, साल 1991। लेकिन उन्हें शायद ये नहीं पता था कि उनकी मौत वहाँ इंतज़ार कर रही है। लोगों की भीड़ के बीच में उनकी मौत बन के आए कुछ लोग भी उस भीड़ में शामिल हैं। लोग उनके पास आते हैं, वह अपने पूर्व प्रधानमंत्री से मिलना चाहते हैं, उन्हें एक पल देखना चाहते हैं। वह उनके पैर छूते हैं, उनको मालाएं पहनाते हैं और इसी बीच एक लड़की उनके पैर छूने के लिए आगे बढ़ती हैं और जैसे वह उनके पैर छूती है, वह अपनी कमर पर बंधी बम की बेल्ट का एक बटन दबा देती है और जैसे ही वह बटन दबाती है, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री की हत्या दी जाती है। उस महिला की पहचान होती है धनु के नाम से। Rajiv Gandhi की मौत भारत के लिए एक बहुत बड़ा झटका था, लेकिन उनकी मौत के तार जोड़ना बहुत मुश्किल नहीं था। इनके तार सीधा जाके जुड़ते हैं भारत के पड़ोसी देश श्रीलंका में। वह उस दौर की बात है जब श्रीलंका की सरकार तमिलों के ऊपर अत्याचार रही थी और तमिलों का एक।
संगठन लिट्टे बनकर होता है, जो श्रीलंका की सरकार से लोहा लेता है। श्रीलंका की सरकार को हिलाने की कोशिश करता है लिट्टे नामक एक संगठन। लिट्टे के मुखिया थे वेलुपिल्लई प्रभाकरण। लेकिन वेलुपिल्लई प्रभाकरण Rajiv Gandhi को मारना ही क्यों चाहते थे? जब Rajiv Gandhi भारत के प्रधानमंत्री थे तो उन्होंने भारतीय सेना को श्रीलंका में शांति बनाए, बनाने के लिए वहां भेजा था, लेकिन वह लिट्टे के खिलाफ लिया गया एक निर्णय था। उसमें लिट्टे को बहुत नुकसान होता है और वेलुपिल्लई प्रभाकरण ये कतई नहीं चाहता था कि भारत की सत्ता में दोबारा Rajiv Gandhi काबिज हों और वह उसके ऊपर कोई भी ऐसा निर्णय ले जिससे लिट्टे हिल जाए। और यहीं से वेलुपिल्लई प्रभाकरण Rajiv Gandhi की हत्या की साजिश करता है। वह लोगों को, ह्यूमो को मानव बम बनाकर Rajiv Gandhi को मारना चाहता है। वह लोगों को नाम देता है ब्लैक टाइगर, जो Rajiv Gandhi की हत्या करने वाले थे। फिर दौर आता है गिरफ्तारियों का। मुख्यतः सात लोगों को Rajiv Gandhi की हत्या का आरोपी बनाया जाता है और उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर टाडा की अदालत इन सातों को फांसी की सज़ा सुनाती है। ये सात लोग थे मुर्गन, जिनकी बीवी नलिनी, सनाथन, रॉबर्ट, जयकुमार, रविचंद्रन और एजी परवलन। लेकिन साल 2000 के अंदर नलिनी की फांसी की सज़ा को उम्र कैद में बदल दिया जाता है और साल 2014 में बाकी छह अभियुक्तों को भी साल 2014 में बाकी के छह अभियुक्तों की सज़ा को बदलकर उम्र कैद कर दिया जाता है। तमिलनाडु की पूर्व मंत्री जयललिता भारत सरकार से दरखास्त लगाती है कि वह इन सातों को अब छोड़ दे। और फिर दिन आता है 12 नवंबर 2022 का, जब भारत का सर्वोच्च अदालत अपनी विशेषाधिकार सात अनुच्छेद 142 से इन सभी को बरी कर देता है। ये थी नलिनी श्रीहरन, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के 32 साल जेल में बिताए।